अभी कैसे पुश करेंगी team soul या फिर how are they going to take it against and यहाँ पर I think mortal ने knock कर दिया है Kronten को Kronten will be finished from the zone देखते है team soul यहाँ पर अगर चिकन डिनर ले लेगी तो जितने भी soul के fans जितने भी दर्शक हैं तो उनको बहुत ही अच्छा लगने वाला है क्योंकि finally soul will be back boys जैसे कि आप सब वेट कर रहे हो soul के वापस आने कांड यहाँ पर रेगल टॉस ने अंटो को भी finish कर दिया है K2S के साहिल ने संदू को knock कर दिया है existence ने mega के final boss को knock किया तो वहाँ पर भी काफी fights चल रही है तो देखते हैं यहाँ पर क्या होने वाला है मवी को तो finish कर दिया है already तो let's see boys and girls what is going to happen Orange Rock के existence is playing it safe है अहाँ पर 12 kills निकाल चुके हैं टीम Orange Rock अभी तक survive कर रही हैं तो this is a bad news for Team INS क्योंकि जो उनके सबसे closest और सबसे nearest competitor है and that is Team Orange Rock and I think यह game के बाद वो जो lead था Team INS के पास वो चला जाएगा क्योंकि वो थोड़ा से जल्दी नौक हो गए and इस बार तो मतलब Orange Rock ने कते ही आग मचा दिया है क्योंकि already इन्होंने ले रखा है 12 kills and यहाँ पर I think left side पर existence ने सुन लिया होगा sound and but बहुत ही प्यारा नौक कर दिया है अभी ने existence को देखते हैं अभी को बचा पाएंगे या नहीं अभी like existence को बचा पाएंगे या नहीं बट यहाँ पर Molly भी आता हो existence की तरफ तो देखते हैं existence यहाँ पर क्या करने वाले हैं तो I don't think इनको अपनी उनकी जो टीम है इनको बचाने आएंगी तो देखते हैं मॉटल के तरफ जिन्होंने 6 kills ले रिखा है बट यहाँ पर K2S के ग्रूट नहीं यहाँ पर मॉटल को नौक कर दिया काफी open से आ रहे थे मॉटल बट इसी चीज का here to pay the price and he has been knocked तो बात करते हैं रेगल टॉस पर चलते हैं यहाँ पर Barry ने existence को finally finish कर दिया K2S के तो यह भी जो kill है चुराते हुए 8 bit के अवी के द्वारा and let's see यहाँ पर रेगल टॉस आ रहे थे मॉटल को बचाने के लिए बट K2S के फ्लागन ने मॉटल को knock करके finish कर दिया था तो let's see team soul is down to two men and 8 bit के अवी अके लिए बच्चे एं टीम औरेंज रॉक के तरफ से संधू और कैरी है और यहाँ पर अवी क्योजिन करते हुए संधू यहाँ पर उनके तरफ स्प्रे लेते हुए बट कैरी ने यह जो finish कर दिया उनको आखरी बच्चे थे अपने टीम के तर के कोलकाता के लिए काफी अच्छी टीम आज कल मानी जा रही है काफी अच्छा प्रदर्शन देखने को मिल रहा है और इन्होंने लिया है अभी तक तीन किल्स तो let's see K2S की जो टीम है क्या करती है आज यहाँ पर स्मोक वल्स बना के अपने लिए बैट गये हैं दे डे डे तो let's go to the chicken dinner is it going to be team orange rock या फिर soul या फिर team K2S तो यहाँ पर team K2S का अगर formation की बात करें आप तो team K2S का जो formation काफी अच्छा है K2S के group के पास एक second चलते है एक दफा यहाँ पर इनका जो यो भी यह देखते हैं कैसे यहाँ पर अपने आपको position करके रखे हैं कि यहाँ पर जो zone है that is also closing in now teams would start to you know come inside the zone and यहाँ पर K2S के group ने यहाँ पर spot कर लिया है बहुत ही प्यारा knock सा Barry का on to Sandhu and Sandhu बैरी ने उनको finish भी अकेले ही बचे हैं अपने team के साथ team के लिए तो team K2S has the numbers team orange rock and team soul are down to one man each but अगर बात करें तो team K2S के दो members are already knocked but वो लोग भी revive हो रहे हैं तो I think K2S के group को अभी तक revive मिल जाएगा flag and यहाँ पर revive कर देंगे I think team K2S को थोड़ा सा जो है थोड़ा isolate होना चीए क्यारी यहाँ पर I think heal battle कर रहे है and इसी के साथ he has been eliminated तो चलते है team soul के regular toss के पास जो अकेले बचे हैं अपने team के लिए तो team soul has come down to hashtag 2 position but क्या जो winning chicken dinner है ले पाएंगे बट यहाँ पर Molly आता हुआ उनके अतरफ and यह जो push आता हुआ totally एक बहुत ही wild push आएगा क्योंकि उनको पता है बस एक ही बंदे है and यहाँ पर nade भी कर दिया ताकि उनको बाहर निकल के मानने की कोशिश करेंगे and इसी के साथ इ इनके बंदे हैं तो डाएंगे रहर चाल वाँ चलो टीश कर दो एक चाल कर दो चाल कर दो का दो आएंगे उनके भी कर दो आएंगे again